हेलो गाइस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की ओपो फाइंड N3 फिलिप फोन में आप लोग वीडियो कॉल प्रोब्लेम को कैसे सॉल्ब कर सकते हो अगर आपके पास एक ओपो कैसे सॉल्ब करोगे तो आज के वीडियो में मैं यहीं बताऊंगा गाइस आप लोगों को इसले वीडियो को लास तक देखिए और आगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए सब्सक्राइब k वो मिलेंगे इस Apps का तो इस Apps के option पे click कर दिजीए, click करने के बाद यहाँ पर एक option होगा App Management का, तो इस App Management के option पे click करेंगे, click करने के बाद यहाँ पर आपके phone में जितने भी applications होंगे सब show हो जाएंगे, और यहाँ पर से अप लोगों को phone के application को ढून लेना है जिससे आप लोग call या वीडियो call करते हो ढूदने के बाद उस पे click कर दीजिए click करने के बाद यहापर एक option होगा इस permissions का तो इस permissions के option पे click करेंगे click करने के बाद यहापर देख सकते हैं बहुत सारा option है जो मैंने पहले से ही allow करके रखे तो जो not allow किया हुए वो नीचे आप लोगों को मिल जाएगा तो इन सब option पे click कीजिए don't allow पे set होगा इसको allow पे click कीजिए और back कर दीजिए तो ऐसे करके आप लोगों को सभी option को जो है allow करके रखना है अगर आप लोग सभी option को allow करके रखेंगे तो आपका जो video call problem है 100% solve हो जाएगा तो ऐसे करके जो है आप लो को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई